जैहिंद नाज़कार साथियो स्वागत आप सभी का अपने यूटूब चैनल पे आज इस वीडियो के इंदर हम जज़्जा करने वाले हैं रीट बरती 2022 के बारे में जिसमें हम जर्चा करेंगे लेवल 1 और लेवल 2 दोनों के बारे में आप सब को पता होगा कि लेवल 1 के कुछ मूल पदों पे परणाम है वो बाकी रह गया था और मैंने पहले भी बताया था कि वो जारी होगा और उस दाए चैर्मेन मोदे ने ये कहा था कि वे रजल्ट हमारी तरफ से जारी कर दिया तब भी मैंने ये बुला था कि रजल्ट है वो आपका आएगा मूल पदों पे बाकिया और इतनी पद मैं बताये थे तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे साथी साथ लेवल 2 के रिवाइज रजल्ट के बारे मैं हम चर्चा करेंगे था 382 पदों पे लेकिन चेर्मन मौदे ने बोला था कि हमने रजल्ट पूरा जारी कर दिया था उस टाइब मैंने वीडियो डाला था आपने देखा भी होगा मैंने बताया था कि मूल पदों पे परणाम बाकि है वो उनको जारी करना पड़ेगा तो इन्होंने अब बताया ह तो पदों फिर भी और रह जाते हैं दोस्तों पदों पे लगबग और खाली रह जाते हैं फिर मूल पद जो है तो दोस्तों पदों पे और आना चाहिए तो ये किस परकार से खाली रख रहे हैं नहीं रख रहे हैं ये अभी तक इन्होंना इस्तितिया वो कलियर्ट नहीं क पढ़ेगा क्यूंकि यह तो मंत्र से रहें उनका इक स्लेक्शन है वो हो सकता है अब देखो लेवल बन में एक चर्चा और थी आपको पता होगा कि लेवल बन में जो भी नोन जोईनर जो एपातर कंडिडेट है उन सभी की जिलावाइज है वो रिपोर्ट मांगी गई थी तो वो रिपोर्ट है वो जल सिक्षव बाग के अंदर है वो पूंच जाएगे और कहीं मिलेगा और आपका स्लेक्षिन वो निश्यत रूप से होने वाला है तो जुरूर लगाता रहा है वो न्यूज अपडेट के बारे में बने रहे ना क्योंकि आपको कभी भी खुशी है वो मिल सकती है ठीक है बाकि कोई भी आपके लिए अपडेट हो कि निश्यत बारे में तो देखो लेवल टू के बारे में मैंने पहले भी बताया था जब रिवाइज रजल्ट के बारे में न्यूज आई थी तो मैंने बोला था कि पंद्र अक्टूबर के बाद में ही कोई प्रणाम जारी होगा लेकिन बीच में चैर्मन उमोदे ने बोला कि हम सरकी के इसाब से होगा पूरी कटोफ है वो नई बनेगी कोई कटोफ का लेना देना नहीं होगा आप वाली का पूरा रजल्ट है वो दुबारा से अपडेट किया जाएगा अब इसमें देखो जो चैनित साती हैं वो जो कुछ तो मेरा यह मानना है देखो दोनु के साथ में ही अन्याय ना हो क्योंकि जो चैनित साती अब चुन करके आएंगे नहीं उनके साथ भी न्याय होगा कहीं ना कहीं अपनी तरफ से अच्छी मैनत की लेकिन क्यूशन में गड़बड की वजह से उनको बाहर रख दिया और जिनको कर लिया था पहले तो उनकी कोई गलती नहीं थी अब बोर्ड ने क्या होतो चैनित अब बोर्ड चैन करके और एक साल बादे भार निकले तो यह भी न कहीं सहीश नहीं होता है तो इस बारे में सेटों पोस्ट क्रियेट करके उनको भी पोस्ट पर बनाये रखे तो बहुत जाता भी बहतेगा लगातर वो प्रयासरत है लगातर आपका काम करेंगे लिफोUL सरकार उथती cuidado को पृस्ट के लेकर, अभी तक कोई वो सरकार की तरप से नहीं है अब जो सरकार नहीं करेगी तो पिर मैंने बोला हुआ है कि कोल्ट में जाना पड़ेगा अगर भार ही हो जाओगे तो और मेरा यह मानना है कि थोड़ी मांग है वो ज्यादा अच्छे स्थर पर उठाईए क्योंकि अब रजल्ट जारी होने शुरू हो जाएंगे फिर आपको निश्यत्रप से नय होगा तो लेवल टुक यह अपडेट थी दो रजल्ट हो पंदर अक्टूबर को आ रहे हो और उसके बाद में दिवाली तक आप मान के चलना कि काफी रजल्ट हो आपके आज हैंगे ठीक है आज के लिए इतना ही धन्यवाद